राम राम जी। Education Knowledge TV में मैं देवपाल आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। कैसे हो आप सभी? बड़ी खुशखबरी आई है, 8000 अध्यापक भर्ती नोटिस जारी किया गया है। 29 जनवरी 2020 की बड़ी खबर आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं, तो इस वीडियो का अंत तक जरूर देखें। Education Knowledge TV पे नए हैं, सब्सक्राइब और बेल के आइकन को दबा लीजिए। हर रोज आपके लिए एजुकेशन व जॉब से संबंधित वीडियो आती रहती है, जो कहीं ना कहीं हेल्पफुल साबित जरूर होती है। वीडियो को लाइक कर दीजिए। लेके चलता हूं आज को नोटिस की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगले महीने आएगा 8000 वीवी शिक्षकों का विज्ञापन। यहाँ पे आप देख सकते हैं, राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग ने असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति को लेकर ऑनलाइन आवेदन के लिए वेबसाइट पोर्टल तैयार कर लिया है। इसका ट्रांसफर मंगलवार को पूरा हो जाएगा और 25 दिसंबर 2019 को गठित आयोग अब पूरी तरह काम करने को तैयार है। संभव फरवरी में यह नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर देगा। जानकारी के मुताबिक प्रदेश में विश्वविद्यालय में कितने असिस्टेंट प्रोफेसर की जरूरत है, इसकी सूची उच्च शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय से हासिल कर ली है। बुधवार को इसकी समीक्षा कर उच्च शिक्षा विभाग खाली पदों की सूची आयोग को सौंप देगा। इसी आधार पर करीब 8000 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग ने उप सचिव डॉक्टर अशोक कुमार से कहा कि वेब पोर्टल तैयार कर ट्रांसफर कर लिया है। जैसे ही उच्च शिक्षा विभाग रिक्तियों की संख्या देगा, भर्ती प्रक्रिया चालू कर दी जाएगी। तो आप सभी को मैं बता देता हूं, विश्वविद्यालय में 8000 शिक्षकों के पदों पर भर्ती आने वाली है, जो कि बिहार सरकार के द्वारा विज्ञापन रिलीज किया जाएगा अगले महीने, यानी कि फरवरी में। आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है, जो भी अध्यापक लगना चाहता है, प्रोफेसर लगना चाहता है। ठीक है भाई, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए सभी के साथ, और जैसे कोई नई इन्फॉर्मेशन आती है टीचर भर्ती संबंधित, सबसे पहले आपको दिखाई जाएगी। धन्यवाद।